मई का महीना शुरू हो गया है और इस महीने बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, पर इस बीच हम बहुत सारे परमानेंट प्लांट हैं जिनको कटिंग के द्वारा लगा सकते हैं। तो बात करेंगे दोस्तों हम ऐसे पौधों की जिनको हम प्रोपेगेट कर सकते हैं, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चलिए हम सभी प्लांट्स को देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों जो हमारे पास पौधा है इसका नाम है फाइलोडेंड्रन। ये दोस्तों बहुत सारी वैरायटीज़ में आता है, पर मैं इस पौधे को अलग तरह से प्रोपेगेट करता हूँ जिसके साथ मेरे एक कटिंग के द्वारा बहुत सारे पौधे बन जाते हैं। तो आपने करना क्या है, इसकी एक लंबी ब्रांच लेनी है जो बहुत ज़्यादा ओवरग्रोन है, तो उसको आपने छोटे-छोटे पीसेस में काट लेना है। पर याद रखिएगा एक एक उसके साथ नोड होनी चाहिए, जहाँ से पत्ता शुरू होता है पौधे का निकलना उसके साथ एक नोड होती है जहाँ से पौधा अपनी रूटिंग कर सकता है और नया पौधा बना सकता है। तो ऐसे ही दोस्तों मैंने एक कटिंग से 7 से 8 पौधे बनाए हैं और 2 या 3 महीने पहले मैंने ये सभी लगा दिए थे मेरे क्रॉटन प्लांट के नीचे। ये जो पौधे हैं आप देख सकते हो इनमें बहुत आसानी से जो रूटिंग है शुरू हो जाती है। तो फाइलोडेंड्रन की कोई भी वैरायटी है हैंगिंग बास्केट वाली, तो आप उनको नोड एरिया से कट करके प्रोपेगेट कर सकते हैं, बहुत आसानी से ये हो जाते हैं। और हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है स्नेक प्लांट या सेंसिवेरिया। तो इसमें दोस्तों बहुत आसानी से Propagation हो सकती है, हम एक पौधे से बहुत सारे पौधे बना सकते हैं। एक तो इसके नए छोटे-छोटे बेबी प्लांट्स निकलते हैं नीचे से जो हम डिवाइड कर सकते हैं, या फिर आप इसके पत्ते को कट करके बहुत सारे पीसेस में लगा सकते हो। ये दोस्तों जो हमारा प्लांट है इसमें कैपेबिलिटी रहती है कि इसका अगर छोटा सा भी हिस्सा है पौधे के पत्ते का तो वहाँ से ये नए नए प्लांट्स से निकाल सकता है। तो ऐसे आप प्लांट्स के जो लीव्स हैं वो कट करके लगा दीजिए। इसके आप रूटिंग देखेंगे एक महीने बाद शुरू हो जाएगी। कुछ मेरे पास प्लांट्स थे जिनके पत्ते खुद रॉट हो गए तो मैंने उनको कट करके लगाया था, आपके सामने ही है। तो रिज़ल्ट इसका बहुत बढ़िया रहता है। अभी इनमें से नए बेबी प्लांट्स निकलेंगे। और ये दोस्तों हमारे पास है मनी प्लांट। कोई भी आपके पास वैरायटी है, मेरे पास जैसे ये सभी वैरायटीज़ हैं, इनकी मैंने प्रूनिंग करी थी मार्च के महीने में, और जो भी मेरे पास एक्स्ट्रा प्लांट थे मैंने जो बड़े-बड़े पौधे होते हैं उसके नीचे लगा दिए थे। जैसे मैंने आपको दिखाया है नोड एरिया से कट करके, वैसे ही मैंने इनको लगाया था। अभी आप देख सकते हो कितने बढ़िया तरीके से हेल्दी इसमें रूटिंग शुरू हो गई है। इससे मेरे 2 या 3 आराम से हैंगिंग बास्केट तैयार हो जाएंगे जिनको हम अपने बालकनी गार्डन में प्लेस कर सकते हैं। तो ऐसे आप भी इनको प्रोपेगेट करिए। और हमारा दोस्तों जो अगला पौधा है यह है बेबी सनरोज़। ये मेरा एक तरह का फेवरेट प्लांट है। इसमें दोस्तों वेरीगेटेड भी आता है और नॉन वेरीगेटेड भी आता है। इसको प्रोपेगेट करना बहुत आसान है। जितनी ज़्यादा गर्मी होती है उतना ज़्यादा इसकी जो ग्रोथ है आपको देखने को मिलती है। इसका आपने सिंपली क्या करना है, जो फ्रेश ग्रोथ होती है वहाँ से आपने प्रून कर लेना है। प्रून करने के साथ ये भी फ़ायदा होगा जो इसका मदर प्लांट है जिससे हम कटिंग ले रहे हैं वो और ज़्यादा बुशी हो जाएगा और उसमें और ज़्यादा नए नए जो शूट्स हैं निकलने शुरू हो जाएंगे। तो इसको हम अपने बालकनी में रख सकते हो। आपने 3 से 4 इंची का गमला लेना है जब भी कोई कटिंग लगाते हो तो उसमें आपने 4 से 5 कटिंग जितनी भी आप ले सकते हो उसको फिल कर लीजिए और आपका एक प्लांट सेम ऐसे ही तैयार हो जाएगा। तो बेबी सनरोज को भी आप तैयार कर सकते हैं, चाहे इसको हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हो। ये पौधा बहुत आइडियल प्लांट है अगर आप हैंगिंग बास्केट तैयार करना चाहते हो। हमारा दोस्तों जो अगला पौधा है इसका नाम है वेंडरिंग ज्यू। ये भी दोस्तों वेरीगेटेड है मेरे पास और इसको भी लगाना बहुत आसान है। पहले ही मैं इससे 2 बास्केट बना चुका हूँ।
क्योंकि ये पौधा मुझे बहुत बढ़िया लगता है और जगह जगह मैं इसकी कटिंग लगाता रहता हूँ। अभी आप देख सकते हो मेरे पास ये जो प्लांट है इसी सीज़न में मैंने तैयार किया था। इसको ज़्यादा बुशी करने के लिए मैंने ऊपर से इसकी लाइट प्रूनिंग कर दी है, हल्की सी मैंने प्रूनिंग करी है। जो ब्रांचेज है हम इसको नए पॉट में शिफ्ट कर देंगे और इससे हमारा एक नया प्लांट भी तैयार हो जाएगा। तो ऐसे दोस्तों इसको भी लगा सकते हो। ये सभी प्लांट्स हैं छोटे गमले में बहुत अच्छे लगते हैं। ये दोस्तों हमारे पास है ड्रेसिना, अगला प्लांट। ड्रेसिना में बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। ये एक सॉन्ग ऑफ इंडिया की अलग रंग की वैरायटी है, शेड की वैरायटी है। इसको भी दोस्तों मेरे पास लगे हुए दो से तीन साल हो गए हैं, तो ये बहुत लंबा हो गया था। लास्ट ईयर मैंने इसकी कुछ Cuttings लगाई थी, इस बार मुझे एक और ब्रांच दिखी जो ज़्यादा ऊपर जा रही थी, तो उसको भी मैंने प्रून कर दिया है। और प्रून करके ना ही कोई इसमें रूटिंग हार्मोन की ज़रूरत है, ना ही कुछ और करने की, सिंपली आपने उसी गमले में इसको लगा देना है। इसके साथ हमारा जो प्लांट है वो गमले में लगा बुशी भी होता रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये मैंने लास्ट सीज़न अक्टूबर में लगाई थी। अभी आप देख सकते हो इतनी ज़रा अच्छे तरीके से इसकी रूटिंग हो गई है। तो इसको भी लगा सकते हो, बिल्कुल आसानी से लग जाते हैं। सिर्फ आपने प्रून सही तरीके से करना है और सही समय पे लगाइएगा तो अच्छे से रूटिंग होगी। ये दोस्तों हमारे पास है सिंगोनियम का प्लांट। ये मेरे पास एक एल्बो सिंगोनियम वैरायटी है। ये भी दोस्तों बेल के जैसे बढ़ती है, इस वजह से हम अगर ज़्यादा समय छोड़ दें तो ये बहुत लंबा हो जाता है पौधा। और मैं भी इसको प्रून करता हूँ और प्रून करके जैसे मैंने आपको मनी प्लांट और फाइलोडेंड्रन में दिखाया है, वैसे मैंने इसके छोटे छोटे पीसेस नोड एरिया से कट करके लगाए थे। एक पत्ता उसके साथ था और वहाँ से नए नए पौधे निकलने शुरू हो गए हैं। तो मुझे बहुत बढ़िया लगता है ये प्रोसेस जो हम नोड एरिया से कोई भी पौधा प्रोपेगेट करते हैं, हमें एक साथ बहुत सारे प्लांट्स इकट्ठे देखने को मिलते हैं। ऐसे आप सिंगोनियम को भी कर सकते हैं। ये दोस्तों हमारे पास है अगला प्लांट, इसका नाम है रिबन ग्रास। और ये सिर्फ मैं एक शूट वाला पौधा लेकर आया था। ये मुझे सिर्फ थर्टी रुपीज़ का मिला था लास्ट ईयर। इस बार इसमें इतने सारे प्लांट्स हैं तो मैंने सोचा कि दो चार इसके नए प्लांट्स बना लिए जाएं। तो नीचे से दोस्तों इसके प्लांट्स डिवाइड हम कर सकते हैं। यहाँ से मैंने थोड़ा सा कट लगाया था और बाकी जो इसकी जड़ें हैं नीचे से खुद बाहर आ गई थी। और ये जो हमारा प्लांट है अभी न्यू प्लांट बनने के लिए रेडी है। हम इसको नए छोटे से प्लांट में लगा देंगे प्लांटर में। मेरे पास छोटे छोटे गमले बहुत सारे हैं तो उनमें फिल करने के लिए मैं बहुत सारी कटिंग इस सीज़न लगा रहा हूँ। तो उनमें से ये मैंने रिबन ग्रास भी लगाया है। याद रखें जो ये वाले प्लांट्स हैं शेडी एरिया में रखेगा, जिसके साथ इसका जो प्लांट का रूटिंग प्रोसेस है वो आसानी से हो सके। तो इसमें भी रूटिंग हार्मोन वगैरह कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपने जो पानी है सही समय पे डालना है, जिसके साथ पौधा हाइड्रेट रहे और इसमें पानी बिल्कुल भी ना सूखे। और हमारा दोस्तों जो अगला पौधा है ये है हमारे पास वेरीगेटेड पेडिलेंथस और डेविल्स बैकबोन भी इसको बोला जाता है। एक्चुअली मेरे पास ये पहले भी प्लांट है पर उसमें मेरे पास वेरीगेटेड नहीं था, इस वजह से मैंने इनकी कटिंग ले ली थी लास्ट ईयर नर्सरी से। तो उससे ये पौधे तो ग्रो हो गए थे। ज़्यादा बुशी करने के लिए मैं ऊपर से दोबारा से इनकी प्रूनिंग कर रहा हूँ, जिसके साथ वही स्टिक्स हम इनके सेम पॉट में लगा देंगे। ये हमारा प्लांट है, बुशी हो जाएगा। और थोड़े दिनों बाद जब इसको बड़े गमले की ज़रूरत पड़ेगी तो हम बड़े गमले में इसको शिफ्ट कर देंगे। तो ये बहुत आसानी से रूटिंग कर जाता है। मैं सिर्फ दो से तीन कटिंग लेकर आया था और इसकी इतनी जल्दी से जो रूटिंग शुरू हुई थी कि दस दिनों में ही इसकी जो ग्रोथ है हो गई थी। सर्दी में थोड़े से इसके पत्ते झड़ जाते हैं, पर इतना ज़्यादा ये इशू नहीं करता। और ये दोस्तों हमारे पास सक्यूलेंट वैरायटी है, आपके पास कोई भी सक्यूलेंट वैरायटी हो सकती है, चाहे सीडम हो चाहे एचिवेरिया हो, बहुत सारे अलग अलग आपको मिल जाते हैं। तो इनको हम पत्तों से प्रोपेगेट कर सकते हैं। अगर आप इसका लीफ Propagation करोगे बहुत आसानी से आपको नए नए जो पौधे इनसे मिल सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, केवल मैंने दो तीन लीव्स हैं वो रखे हैं, वैसे ही आपके एक महीने में इसमें नए नए पौधे आने शुरू हो जाएंगे, जैसे आप ये देख सकते हो। ये जो दोस्तों मेरे पास हैं वैरायटीज़ अलग थी, जब मैं इनको लेकर आया था इनके खुद ही पत्ते गिर गए थे, तो मैंने वैसे ही गमले में डाल दिए और थोड़े दिनों बाद देखा इसमें नए नए पौधे आ रहे थे। तो बहुत बढ़िया तरीके से इसकी भी Propagation हम कर सकते हैं। तो जैसे भी दोस्तों आपके पास पौधे हैं उनकी Propagation ट्राई करा करिए, जिसके साथ हमें ज़्यादा देखने को पता चलता है कि हमारा पौधा कैसे रिएक्ट करता है जब हम कटिंग से ग्रो करते हैं, किस क्लाइमेट में ये चलता है। तो ऐसे ही मैं भी बहुत सारे पौधे बनाता हूँ। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप भी इन पौधों को प्रोपेगेट कीजिए और आगे के आगे नए नए प्लांट्स बनाइए। So thank you for watching और कमेंट में बताइएगा ज़रूर आपको कौन सा पौधा सबसे बढ़िया लगा और सबसे ईजी टू प्रोपेगेट आपके लिए कौन सा प्लांट है।